मनसुख हिरेन हत्याकांड और एंटीलिया बॉम्ब कांड को लेकर NIA लगातार एक्शन में दिखाई दे रही है। लगातार एक के बाद एक बड़े एक्शन NIA की तरफ से लिए जा रहे हैं। आज मुंबई के पूर्व एनकाउंटर स्पेशलिस्ट और शिवसेना नेता प्रदीप शर्मा के घर पर NIA छापेमारी कर रही है और राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि NIA ने प्रदीप शर्मा को हिरासत में भी ले लिया है और उनसे पूछताछ का जो सिलसिला है वो अभी भी जारी है। बताया जा रहा है कि प्रदीप शर्मा NIA के रडार पर काफी समय से चल रहे थे, लेकिन NIA के पास में प्रदीप शर्मा के अगेंस्ट में पुख्ता सबूत नहीं थे, इसलिए NIA उनके खिलाफ में कोई बड़ा एक्शन लेने से कतरा रही थी। और अब जब NIA के पास में ठोस सबूत उनके हाथ में लग चुके हैं तो अब NIA ने उन्हें हिरासत में ले लिया है और छापेमारी का जो सिलसिला है वो अभी भी चल रहा है। उसके बाद मुंबई के अंधेरी के जेपी नगर इलाके में भगवान बिल्डिंग की छठी मंजिल पर स्थित प्रदीप शर्मा के आवास पर NIA की टीम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की जांच कर रही है और तमाम सबूतों को इकट्ठा करने की कोशिश में जुटी हुई है। साथ ही इस मामले में पूछताछ कर रही है। NIA के साथ सीआरपीएफ की टीम भी मौजूद है। इस तरीके की खबर निकलकर सामने आ रही है। इसमें कुछ महिला अधिकारी भी शामिल हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि आखिरकार प्रदीप शर्मा जांच एजेंसी के रडार पर कैसे आ गए, क्योंकि जिस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया था, जैसे सचिन वाजे के पीछे जो उसकी टीम खड़ी थी, जो सबूत मिटा रही थी, तो फिर आखिरकार ये कैसे पकड़ा गया। बताया जा रहा है कि मनसुख के मर्डर से कुछ दिन पहले सचिन वाजे और एक शख्स के बीच में अंधेरी इलाके में स्थित एक बैठक हुई थी। प्रदीप शर्मा भी इसी इलाके में रहते हैं। जांच एजेंसी को आशंका है कि मीटिंग सचिन वाजे और शर्मा के बीच में हुई है। इसके अलावा एक सीसीटीवी फुटेज में सचिन वाजे और विनायक शिंदे बांद्रा वर्ली सी लिंक पर कार में बैठते हुए दिखाई दिए थे। एजेंसी का मानना है कि ये दोनों अंधेरी में शर्मा से मिलने के लिए ही जा रहे थे, क्योंकि मनसुख हिरेन को जिस नंबर से कॉल करके बुलाया गया था उसका आखिरी लोकेशन भी अंधेरी का जेबी नगर था। सचिन वाजे पर एंटीलिया केस का मुख्य सूत्रधार होने का आरोप है और जब धीरे-धीरे ये मामला इन्वेस्टिगेट किया गया तो इसकी अब जो परत दर परत है सारी की सारी जो है खुलती जा रही है और बड़े-बड़े लोगों के नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। 15 मार्च को राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि NIA ने निलंबित पुलिस अधिकारी सचिन वाजे को गिरफ्तार कर लंबी पूछताछ की थी, जिसमें सचिन वाजे ने कई खुलासे किए थे। पूर्व इनकाउंटर स्पेशलिस्ट प्रदीप शर्मा और सचिन वाजे की नजदीकी किसी से भी छिपी हुई नहीं है। जब से ये मनसुख हिरेन की हत्या का मामला निकलकर सामने आया और एंटीलिया बॉम्ब कांड का मामला निकलकर सामने आया है, ये पूरी तरीके से जगजाहिर हो चुका है। प्रदीप शर्मा पर कई आरोप लगे हैं। इसके अलावा मनसुख हिरेन की हत्या के केस में गिरफ्तार पूर्व कांस्टेबल विनायक शिंदे भी प्रदीप शर्मा का बहुत ही करीबी बताया जाता है।
वहीं हाल ही में संतोष सेलार और आनंद जाधव की भी गिरफ्तारी की है NIA ने। जिलेटिन के मामले में जो स्कॉर्पियो वहां पर पार्क की गई थी उसमें प्रदीप शर्मा का भी नाम निकलकर सामने आया है। पूछताछ के दौरान बताया जा रहा है कि प्रदीप शर्मा का संतोष शेलार से गहरी दोस्ती थी, तो धीरे-धीरे प्रदीप शर्मा जो है NIA के जाल में फंसते गए और आज उन्हें हिरासत में ले लिया गया और अब NIA ने उनसे पूछताछ जो है शुरू कर दी है। दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि यह कोई पहली बार नहीं है जब प्रदीप शर्मा पर इस तरीके के आरोप लग रहे हों। प्रदीप शर्मा उन्नीस सौ तिरासी बैच के आईपीएस अधिकारी रहे हैं। मुंबई में ये एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के तौर पर जाने जाते थे। हालांकि इन पर पहले भी इनका अंडरवर्ल्ड के साथ तार जुड़े हुए थे। छोटा राजन के गुर्गे लखन भैया का फर्जी इनकाउंटर करने का आरोप प्रदीप शर्मा, विनायक शिंदे समेत इनकी जो पूरी टीम थी उस पर लगा था। यानी कि महाराष्ट्र में, मुंबई में ये बहुत ही आम हो चुका है कि किसी का भी, किसी को भी टपकाना हो, किसी को मारना हो तो सिर्फ इनकाउंटर का नाम दे देना है और फर्जी इनकाउंटर के तहत उसको जो है टपका देना है। इस मामले में शर्मा को सस्पेंड भी किया गया था, लेकिन बाद में वे कोर्ट से बरी हो गए थे। 2019 में प्रदीप शर्मा शिवसेना के टिकट पर नाला सपोरा से चुनाव भी लड़े थे। तो शिवसेना से भी प्रदीप शर्मा के जो ताल्लुक हैं वो बहुत ही करीबी बताए जाते हैं। बड़े-बड़े नेताओं के साथ में इनका उठना बैठना है, इस तरीके की जो है खबरें आ रही हैं। तो इनकी राजनीतिक हैसियत कितनी है अब तक आप ये भली भांति जान चुके होंगे। बहरहाल हैसियत जो भी रही हो, अब NIA के हाथ में उनके खिलाफ बहुत ही पुख्ता सबूत लग चुके हैं और धरपकड़ जारी है। तमाम लोगों का तो यहां तक मानना है कि प्रदीप शर्मा बहुत कुछ ऐसी जानकारी दे सकते हैं जिससे वो सत्ता की, जो महाराष्ट्र की सत्ता है, वहां पर भूचाल आ सकता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि प्रदीप शर्मा अब किसके ऊपर ठीकरा फोड़ते हैं और अगली गिरफ्तारी किसकी होती है। बहरहाल जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियां हैं, चाहे फिर वो सीबीआई हो, NIA हो, ईडी हो, लगातार जो है धरपकड़ कर रही हैं, लगातार एक्शन में दिखाई दे रही हैं। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में अपने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।